नमस्कार दोस्तों, YouTube channel Indian law study में आपका स्वागत है और आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं भारतीय संविधान। दोस्तों, भारतीय संविधान बहुत विस्तृत विषय है, तो इस विषय पे हम कई वीडियो बना रहे हैं। तो आज ये भारतीय संविधान का पहला भाग आपके सामने प्रस्तुत है और इस वीडियो में भारतीय संविधान का इतिहास, ये बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है क्योंकि इससे तमाम सारी प्रतियोगी परीक्षाओं में और जुडिशरी के एग्जाम में भी ये प्रश्न आते हैं। तो वीडियो को बहुत ध्यान से देखिए और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले हमारे नए वीडियो मिले आपको सबसे पहले। तो आइए शुरू करते हैं। भारतीय संविधान का इतिहास जानने से पहले मैं संविधान क्या है और आखिर इसकी उपयोगिता क्या है इसका जिक्र करना चाहूंगा। भारतीय संविधान प्रशासनिक प्रावधानों का एक दस्तावेज है। इस दस्तावेज में लिखा हर एक शब्द हमारी सरकार की मूल संरचना को निर्धारित करता है। प्रत्येक सरकार संविधान के अनुसार कार्य करती है। सरकार के अधिकार, गतिविधि, उसकी कार्यशैली, उसकी बनावट, सरकार को क्या करना है और क्या नहीं करना है, ये सब संविधान में परिभाषित है। संक्षेप में भारतीय संविधान एक नियमों से भरी किताब है। ये नियम सरकार के मुख्य अंग, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका की बनावट और कार्यप्रणाली को निर्धारित करते हैं। भारत का संवैधानिक विकास वास्तव में अंग्रेजी राज्य की स्थापना से प्रारंभ होता है। बंगाल में अंग्रेजी राज्य की स्थापना को ईस्ट इंडिया कंपनी के कर्मचारियों ने किया था। ईस्ट इंडिया कंपनी का उद्देश्य भारत और अन्य पूर्वी देशों में व्यापार से लाभ उठाना था, पर भारत की राजनीतिक दुर्दशा का लाभ उठाकर कंपनी के कर्मचारियों ने राज्य के मामलों में हस्तक्षेप करना शुरू कर दिया। 1707 में औरंगजेब की मृत्यु के बाद भारत की एकता पूरी तरह से छिन्न भिन्न हो गई और इसका लाभ कंपनी ने बखूबी उठाया। अंग्रेजों ने भारत में 1947 तक राज किया और उसके शासनकाल में समय समय पर भारतीय शासन व्यवस्था में अनेक परिवर्तन किए गए। 15 अगस्त 1947 को भारत स्वतंत्र हुआ और उसके बाद भारतीय गणतंत्र के संविधान का निर्माण हुआ जो 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ। ब्रिटेन संसद द्वारा रेगुलेटिंग एक्ट 1773 में लाया गया। भारत के संविधान की नींव रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा ही रखी गई। इसके अंतर्गत बंगाल में ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन के लिए एक परिषद की स्थापना की गई। परिषद में चार सदस्य और एक जनरल गवर्नर था। सबसे पहला गवर्नर जनरल बना वॉरेन हेस्टिंग्स। इसके बाद अब बंगाल के फोर्ट विलियम्स के सैनिक और असैनिक प्रशासन के अधिकार थे। इसी एक्ट के जरिए कलकत्ता में एक सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना 1974 में हुई। सर अजीला एम्प्रो प्रथम मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त हुए।
संशोधित अधिनियम सत्रह कालांतर में रेगुलेटिंग एक्ट में कुछ सुधार या संशोधन की आवश्यकता पड़ी। रेगुलेटिंग एक्ट के अनुसार यह निर्धारित किया गया कि कंपनी के अधिकारी के शासकीय कार्यों के लिए नए नए बने सर्वोच्च न्यायालय में जाते थे, पर संशोधन अधिनियम सत्रह के द्वारा अधिकारियों के शासकीय कार्यों के मामलों को सर्वोच्च न्यायालय के परिधि के से बाहर कर दिया गया। सर्वोच्च न्यायालय के कार्यक्षेत्र को स्पष्ट किया गया। पिट का इंडिया एक्ट सत्रह पिट नामक व्यक्ति ने सत्रह में इंग्लैंड का नया प्रधानमंत्री बनाया गया। ब्रिटिश सरकार ईस्ट इंडिया कंपनी को स्वतंत्र नहीं छोड़ना चाहती थी। उसकी पूरी कोशिश रहती थी कि कंपनी की हर गतिविधि का उन्हें पता रहे और उसकी लगाम सरकार के पास रहे। इसीलिए पिट के इस एक्ट के द्वारा कंपनी के मामलों पर ब्रिटिश सरकार के नियंत्रण को बढ़ाया गया। एक चांसलर, राज्य सचिव, चार अन्य सदस्य प्रतिनिधि के रूप में ब्रिटिश सरकार के द्वारा ज़बरदस्ती ठूसे गए। गुप्त समिति बनाई गई और मद्रास तथा बंबई प्रेसिडेंसियों को भी गवर्नर जनरल तथा उनकी परिषद के अधीन कर दिया गया। सत्रह का अधिनियम। पिट ने लॉर्ड कॉर्नवालिस को गवर्नर जनरल के रूप में लॉन्च किया। कॉर्नवालिस ने जिद की कि वह तभी यह पद संभालेगा जब उसे गवर्नर जनरल के साथ साथ मुख्य सेनापति भी बनाया जाए। और 1786 के अधिनियम के तहत यह प्रावधान जोड़ा गया कि मैं यानी कॉर्नवालिस विशेष परिस्थितियों में अपनी काउंसिल को रद्द कर सकेगा। चार्टर एक्ट सत्रह इस एक्ट के तहत उसके व्यावसायिक अधिकार को भारत में 20 वर्ष और बढ़ा दिया गया। अपने काउंसिल के निर्णय को भी रद्द करने का अधिकार जो सत्रह के अधिनियम में सिर्फ़ गवर्नर जनरल कॉर्नवालिस के पास था, गवर्नर जनरल के साथ साथ अन्य गवर्नरों को भी दे दिया गया। चार्टर एक्ट 1813 इस एक्ट के द्वारा कंपनी के व्यावसायिक एकाधिकार को समाप्त कर दिया गया। चीन के साथ चाय के व्यापार का एक अधिकार अब भी कंपनी के पास था। ईसाई धर्म प्रचारकों को भारतीय क्षेत्र में बसने की अनुमति दी गई। कंपनी को भारतीय प्रदेशों और राजस्व पर 20 वर्षों तक का नियंत्रण स्वीकार किया गया। चार्टर एक्ट 1833 एक बार फिर से 20 वर्षों के लिए कंपनी का भारतीय प्रदेशों और राजस्व पर नियंत्रण स्वीकार किया गया। कंपनी के चीन के साथ चाय व्यापार के एकाधिकार को समाप्त कर दिया गया। एक बड़ा परिवर्तन अब यह हुआ कि बंगाल के गवर्नर जनरल को पूरे भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया। अभी तक गवर्नर जनरल के कार्यकारिणी में तीन सदस्य होते थे, अब चौथा सदस्य भी आ टपका और वह सदस्य था लॉर्ड मैकॉले। उसे विधि सदस्य बनाया गया। दास प्रथा को खत्म करने का प्रावधान भी इसी चार्टर एक्ट में किया गया। चार्टर एक्ट अठारह फिर 20 साल बाद चार्टर एक्ट आया। इसी एक्ट में सिविल सेवाओं की भर्ती एवं चयन हेतु खुली प्रतियोगी परीक्षाओं का शुभारंभ किया गया और पहली बार सिविल सेवा को भारतीयों के लिए खोला गया और इसके लिए अठारह में मैकॉले समिति की नियुक्ति की गई।
भारत सरकार अधिनियम अठारह अठारह के विद्रोह के बाद महारानी ने कंपनी के एक छत्र राज को खत्म कर दिया और भारत को संपूर्ण तौर पर ब्रिटिश सरकार के अधीन कर दिया। इस एक्ट का एक नाम और भी है, act of better government in India. अठारह के जन विद्रोह के कारण ब्रिटिश सरकार को लगने लगा कि भारत जैसा भरा पूरा देश कंपनी की लापरवाही से कहीं हाथ से ना निकल जाए। इसीलिए उसने भारत की कमान पूरी तरह से अपने हाथों में ले ली और इस एक्ट के ज़रिए कंपनी के प्रशासन को खत्म कर दिया गया। पहले संचालक मंडल और नियंत्रक मंडल होता था, अब उसके बदले भारत सचिव की नियुक्ति हुई। उसकी सहायता के लिए पंद्रह सदस्यीय इंडिया काउंसिल बनाई गई। अब गवर्नर जनरल को वाइसराय कहा जाने लगा। भारत परिषद अधिनियम, इंडिया काउंसिल एक्ट 1861। इस अधिनियम के ज़रिए वाइसराय को अध्यादेश जारी करने के विशेषाधिकार दिए गए। यह भी कहा गया कि ब्रिटिश सम्राट भारत सचिव का सहयोग या राय लेकर किसी भी एक्ट को रद्द कर सकता है। भारत परिषद अधिनियम अठारह इंडिया काउंसिल एक्ट अठारह इस अधिनियम के ज़रिए पहली बार निर्वाचन प्रणाली को लाया गया। अब राज्यों के विधानमंडल के सदस्य केंद्रीय विधानमंडल के पाँच सदस्यों का निर्वाचन कर सकते थे। राज्यों के विधानमंडल के सदस्य अब केंद्रीय बजट पर बहस भी कर सकते थे, हालाँकि अब भी उनके पास बजट पर मत देने का अधिकार नहीं था। भारत परिषद अधिनियम 1909 इस अधिनियम को मॉर्ले मिंटो सुधार भी कहते हैं। भारत सचिव मॉर्ले और वायसराय मिंटो के नाम से ही यह अधिनियम जाना गया। इस अधिनियम के माध्यम से केंद्रीय विधानमंडल के सदस्यों की संख्या 16 से 60 तक बढ़ाई गई। पहली बार केंद्रीय विधान परिषद में निर्वाचित सदस्यों के निर्वाचन के लिए सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली का कॉन्सेप्ट आया। विधान परिषद के सदस्यों को बहुत सारे हक मिले। अब वे बजट पर नया प्रस्ताव रख सकते थे, पूरक प्रश्न पूछ सकते थे। एसपी सिन्हा पहले भारतीय सदस्य थे जिनको कार्यकारिणी परिषद में जगह मिली। भारत सरकार अधिनियम 1919 इस अधिनियम को मैंगटू चैम्फोर्ड सुधार के नाम से भी जाना जाता है। इस अधिनियम के माध्यम से केंद्र में द्विसदनात्मक व्यवस्था का निर्माण हुआ, जो आज लोकसभा और राज्यसभा के रूप में जानी जाती है। उस समय लोकसभा को केंद्रीय विधानसभा और राज्यसभा को राज्य परिषद करके संबोधित किया जाता था। केंद्रीय विधानसभा में 140 सदस्य थे, जिसमें से सत्तावन निर्वाचित सदस्य थे। राज्य परिषद में 60 सदस्य थे, जिसमें 33 निर्वाचित थे। प्रांतीय बजट को केंद्रीय बजट से अलग इसी अधिनियम के माध्यम से किया गया। भारत सरकार अधिनियम 1935 तीन गोल में सम्मेलनों के बाद आए इस अधिनियम में 321 अनुच्छेद थे। यह अब तक का सबसे विस्तृत अधिनियम था। इसके द्वारा भारत परिषद को अब समाप्त कर दिया गया था। प्रांतीय विधानमंडलों की संख्या में लगातार वृद्धि की गई। वर्मा के प्रशासन, भारत के प्रशासन से इसी अधिनियम के द्वारा अलग किया गया था। संविधान सभा उन्नीस संविधान बनाने के लिए संविधान सभा का गठन किया गया। संविधान सभा के सदस्य भारत के राज्यों के सदनों के <clears throat> निर्वाचित सदस्यों के द्वारा चुने जाने वाले थे और यह चुनाव 9 जुलाई 1946 को हुआ। संविधान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुई। Pandit Jawaharlal Nehru, doctor B R Ambedkar, doctor Rajendra Prasad, Sardar Vallabh Bhai Patel, Maulana Abul Kalam Azad आदि इस सभा के प्रमुख सदस्य थे। बाद में यही संविधान सभा दो भागों में विभाजित हो गई जब पाकिस्तान अलग राष्ट्र बन गया। भारतीय संविधान सभा और पाकिस्तान संविधान सभा के नाम से ये जाने गए। भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947। ब्रिटिश संसद में 4 जुलाई 1947 को भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम प्रस्तावित किया गया। भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947। ब्रिटिश संसद में 4 जुलाई 1947 को भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम प्रस्तावित किया गया, जो 18 जुलाई 1947 को स्वीकृत हो गया। इस अधिनियम में 20 धाराएं थी। इस अधिनियम द्वारा तय हुआ कि दो अधिराज्यों की स्थापना 15 अगस्त 1947 को भारत एवं पाकिस्तान नामक दो अधिराज्य बना दिए जाएंगे और उनको ब्रिटिश सरकार सत्ता सौंप देगी। सत्ता का उत्तरदायित्व तो दोनों अधिराज्यों की संविधान सभा को सौंपा जाएगा। भारत एवं पाकिस्तान दोनों अधिराज्यों में एक एक गवर्नर जनरल होंगे, जिनकी नियुक्ति उनके मंत्रिमंडल की सलाह से की जाएगी। संविधान सभा का विधानमंडल के रूप में कार्य करना जब तक संविधान सभाएं संविधान का निर्माण नहीं कर लेती हैं तब तक वहां विधानमंडल के रूप में कार्य करती रहेंगी। तो दोस्तों, आपको ये हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले हमारे नए वीडियो मिले आपको सबसे पहले। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।